का ओडिया।
हाँ मैं बोल रहा बोल रहा हूँ बोल रहा हूँ। देखिए गोटिए तीन सेमी विशिष्ट गोटिए वृत्त अंकन करो। ओके, यहाँ पर तुम क्या करोगे, थ्री सेम का एक ये थ्री सेम का स्केल से थ्री सेम ले लोगे। ओके, थ्री सेम लेने के बाद यहाँ पर राउंडर का ये रखोगे, राउंडर से एक ठो सर्कल बनाओगे। ओके, ऐसे एक तो ती, तीन सेम का पहले एक बना के पहले एक राउंडर से सर्कल बनाओगे। ओके, यहाँ इसमें क्या क्या दिखाना है, पहला सेक्टर, सेक्टर इसे कहीं पर ही बना सकते हो। सेक्टर है the region between two radius and the arc, the region between the, ये आर्क कहते हैं, आर्क, ये आर्क है और ये रेडियस है। ओके, तो region between the two radius and arc is called the sector. Okay, ये इसका नाम है सेक्टर है। ओके, इस, ये इसको क्या कहते हैं, सेक्टर कहते हैं। ये तुम्हारा इसको सेक्टर कहते हैं। ठीक है, ओडिया मीडियम आकू वृत्तकला कुहाजाए, आकू वृत्तकला कुहाजाए, ओडिया मीडियम आकू वृत्तकला कुहाजाए। ओके, सभी लिखो, सभी लिखो बच्चों, ओडिया मीडियम आकू वृत्तकला कुहाजाए। The region between the two radius and the arc is called the sector. Okay, ଆମର ओके ଦୁଇଟି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଆଉ ଗୋଟେ ରେଖାଖଣ୍ଡର ଯୋଉ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ତାକୁ ଆମେ ବୃତ୍ତକଳା କୁହାଯାଏ। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ ମାଇନର ସେଗମେଣ୍ଟ देखिए, वृत्तांश। ओके, अच्छा ये तुम्हारा कॉर्ड है, कॉर्ड, ये तुम्हारा इस लाइन को कॉर्ड कहते हैं। इस लाइन को क्या कहते हैं, कॉर्ड, जा बोला जाता है, जा, ओडिया मीडियम जा बोला जाता है, इसको कॉर्ड बोला जाता है। ओके, ठीक है। अच्छा, the longest, the longest chord is, सबसे बड़ा बृहत्तम ज्या कोटा, द लॉन्गेस्ट, हाँ डायमीटर, इसको डायमीटर बोला जाता है, एबी को डायमीटर बोला जाता है, इसको डायमीटर बोला जाता है, व्यास कुहाजाए, एबी को व्यास डायमीटर कुहाजाए।
डायमीटर।
ठीक है, ओए diameter, AB is the diameter, the longest chord is diameter. Okay, अच्छा नेक्स्ट और minor segment, minor segment the region between the chord and the arc, आकू कुहाजाए माइनर सेगमेंट, माने वृत्तांश, आकू माइनर सेगमेंट कुहाजाए। ठीक ଅଛି, माइनर सेगमेंट, माइनर सेगमेंट और वृत्तांश कुहाजाए। ठीक है, वृत्तांश।
ठीक है, एग्जाम आता है the region between the chord and arc is called, the region between the chord and arc is called, that is minor segment और वृत्तांश। जो क्षेत्र रेखाखंड ଆଉ ଜ୍ୟା, ରେଖାଖଣ୍ଡ ଆଉ ଜ୍ୟା ମଧ୍ୟରେ ଯୋଉ କ୍ଷେତ୍ରକୁ କଣ କୁହାଯାଏ? ବୃତ୍ତାଂଶ କୁହାଯାଏ। ଓକେ, ठीक है। ଆଚ୍ଛା, ଦ ଲଙ୍ଗେଷ୍ଟ କର୍ଡ, ସବୁଠୁ ବୃହତ୍ତମ ଜ୍ୟା,
Diameter.
ଲଙ୍ଗେଷ୍ଟ କର୍ଡ। ଓକେ, ବୃହତ୍ତମ ଜ୍ୟା, ବୃହତ୍ତମ ଜ୍ୟା
Diameter.
Sir diameter.
ହେଲା ଡାଇମିଟର, ଡାଇମିଟର ଲିଖିଏ, the longest chord is diameter. ବୃହତ୍ତମ ଜ୍ୟା ହେଲା ବ୍ୟାସ, ଏ ବି ତମର ଏ ବି ର ଲେନ୍ଥ ହେଲା ବ୍ୟାସ।
Yes sir.
ଓକେ, ବୃହତ୍ତମ ଜ୍ୟା, ବୃହତ୍ତମ ଜ୍ୟା ହେଲା ବ୍ୟାସ। ଓକେ, ତ ବୃହତ୍ତମ ଜ୍ୟା କୋଉଟା? ଆମର ବ୍ୟାସ। ठीक है, ठीक है बच्चों।
Sir.
अच्छा अच्छा, तो ये फिर से मैं फिर से एक तो सर्कल बनाता हूँ और इसमें आ, बोलता हूँ तुम्हारा।
Yes sir.
ओके, तो समझ में आ गया थोड़ा इसका। ओके,
Sir.
अच्छा,
रुकिए सर, मैं नोट कर।
हाँ, हमारा आर्क, आर्क ये तुम्हारा, इसको आर्क कहते हैं, ये वाला को आर्क कहते हैं। ओके, ये वाला आर्क को कहते हैं, कहीं पर भी आर्क बोलते हैं। ओके, ठीक है।
सर डायमीटर के हाफ
और तुम्हारा जो लिख दिए थोड़ा
नहीं सर।
सर डायमीटर के हाफ को रेडियस।
रेडियस, ये हमारा एक सर्कल है। ओके, और इसमें इसको रेडियस कहते हैं, व्यासार्ध को आ जाओ चाको रेडियस आर व्यासार्ध। तो हमारा दो ठो व्यासार्ध, दो ठो रेडियस मिलने से हमारा डायमीटर होता है। व्यास हमारा, व्यास हमारा दीटा व्यासार्ध मिसिकर होची। ओके, दीटा व्यासार्ध मिसिले हमारा डायमीटर बा व्यास हुए। तो हमारा diameter equal to two into R, और you can Vyas equal to दुई गुणन व्यासार्ध
आर मत आर का मतलब रेडियस।
दीटा। हाँ देखो,
सर टू इंटू रेडियस लिखने से सही नहीं होगा?
हाँ टू इंटू रेडियस हमारा two into radius equal to diameter होता है। ओके, और दुईटा व्यासार्ध रेडियस लिख सकते हो, आर लिखो या रेडियस लिखो। Okay, two into radius is your diameter. Okay, दुईटी व्यासार्ध मिसिकर व्यास हुए, दो ठो रेडियस मिला के डायमीटर होता है। Next the longest chord, the longest chord is the diameter होता है। ओके,
डायमीटर।
Sir diameter होगा।
ओके, how the diameter equal to longest chord. ବୃତ୍ତର ବୃହତ୍ତମ ଜ୍ୟା ବ୍ୟାସ ଅଟେ, ଆକୁ ଆମେ ବ୍ୟାସ କୁହାଯାଏ, ଆକୁ ବ୍ୟାସ କୁହାଯାଏ। ଦିଟା ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ମିଶିକିରି ବ୍ୟାସ। ଓକେ, ହେଲା ଦ ଲଙ୍ଗେଷ୍ଟ କର୍ଡ ହେଲା ଆମର ବ୍ୟାସ। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ देखिए। ओके, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि the area between two radius, the area between the two radius, the area between the two radius, इसको रेडियस कहते हैं, and arc, the radius between the two radius and arc is called, is called,
Sir sector.
हाँ, is called sector, इसको सेक्टर कहते हैं। Okay, the area between the two radius, okay, ଆମର ଦୁଇଟି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଆଉ ରେଖାଖଣ୍ଡ, ଇଏ ଦୁଇଟି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଆଉ ରେଖାଖଣ୍ଡର ମଧ୍ୟରେ ଥିବା ଯୋଉ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ତାକୁ ବୃତ୍ତକଳା କୁହାଯାଏ, ବୃତ୍ତକଳା କୁହାଯାଏ। ଓକେ, ଓକେ, ଦେଖ ଆକୁ ବୃତ୍ତକଳା କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ देखिए the area between the chord and arc, एक आर्क, एक आर्क गोटे रेखाखंड। Okay, arc is the part of the circle, रेखाखंड ଆମର गोटे part of a circle. Okay, dash is a part of a circle, the arc is a part of a circle. Okay, तो the area between the arc, the area between the arc and chord is called minor segment,
Minor minor sec क्या कहते हैं?
minor segment. Okay,
हाँ, minor segment.
okay, minor segment. और जो ज्या, ज्या आकु ज्या कुहाजाए, ओडिया आकु ज्या कुहाजाए, एवं जो रेखाखंड ମଧ୍ୟରେ ଥିବା କ୍ଷେତ୍ର that is called ବୃତ୍ତାଂଶ, ବୃତ୍ତର ଅଂଶ, ବୃତ୍ତାଂଶ, ବୃତ୍ତଖଣ୍ଡ ବି କୁହାଯାଏ, ବୃତ୍ତାଂଶ କୁହ ୟା ବୃତ୍ତଖଣ୍ଡ ବି କୁହ, ठीक है। ବୃତ୍ତାଂଶ ଏଇଟା ଦେଖାଯାଉନି, ବୃତ୍ତାଂଶ ୟା ବୃତ୍ତ, ବୃତ୍ତଖଣ୍ଡ ବି କୁହାଯାଏ, ବୃତ୍ତାଂଶ ୟା ବୃତ୍ତଖଣ୍ଡ କୁହାଯାଏ। ତ area between the chord and arc is called minor segment, minor segment. Okay, okay, अब देखिए उसके बाद हम पढ़ते हैं इसका area of the area of a circle, वृत्तर क्षेत्रफल और परिसीमा पेरीमीटर और परिधि। ओके, चलिए पढ़ते हैं एरिया ऑफ ए सर्कल। ये सर्कल है, ओके, वृत्त। ओके, एरिया पे सर्कल माने इसका अंदर वाला जो है ये एरिया है। ओके, ये अंदर वाला चीज को एरिया बोलते हैं। ओके, तो एरिया पे सर्कल का फॉर्मूला है क्षेत्रफल, एरिया को क्षेत्रफल बोलते हैं। मैं पहले इंग्लिश में बोलता हूँ, उसके बाद ओडिया में बोलूंगा। एरिया पे सर्कल होता है pi r square. Okay, pi r square, pi को ऐसे लिखते हैं, ये वाला पाई, इसको बोलते हैं पाई। ओके, और इसका दो वैल्यू होता है, ये पाई का दो वैल्यू होता है, एक है ट्वेंटी टू बाई सेवन हमेशा यूज होता है, और एक है three point five, three point one four होता है। ओके, पाई का दो वैल्यू होता है, इस सिंबल का नाम है पाई। ओके, इसका एक वैल्यू है ट्वेंटी बाई सेवन और एक वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर। आपको याद रखना है पाई का वैल्यू। ओके, तो एरिया पे सर्कल आपका होता है pi means twenty by seven into r into r. ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, twenty by seven into r into r, area पे circle, that is pi r square. R square माने दो बार इंटू करना है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट बात है, मैं पहले इंग्लिश मीडियम समझाता हूँ, उसका बाद ओडिया मीडियम का बात बोलूंगा।
Yes sir.
लिख दिया इतना। नेक्स्ट लिखिए circumference of a circle, circumference of a circle, वृत्तर परिधि, परिसीमा, उसको पेरीमीटर भी बोलते हैं, सर्कमफरेंस को पेरीमीटर भी बोलते हैं, पेरीमीटर ऑफ सर्कल। ओके, ये circumference of a circle, okay, circumference of a circle और perimeter of a circle. Hmm, perimeter of a circle देखिए, लेकिन एग्जाम में सर्कमफरेंस से लिखा जाएगा। पेरीमीटर माने बाउंड्री, ये इस तरह से बाउंड्री, ये पेरीमीटर, ये, ये बाउंड्री को पेरीमीटर कहते हैं या सर्कमफरेंस कहते हैं। वृत्तर परिधि ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଏ, परिसीमा या परिधि। पेरीमीटर माने तुम्हारा ये बाउंड्री होता है, ये बाउंड्री को पेरीमीटर बोलते हैं। एरिया मीन्स अंदर वाला चीज एरिया होता है, ठीक है। इसका फॉर्मूला है सर्कमफरेंस ऑफ सर्कल और वृत्तर परिधि होता है two pi r, two into pi into r, और टू इंटू पाई का value twenty by seven into r. ये वृत्तर पेरीमीटर या हो गए परिधि को बोला जाता है, two pi r, two into twenty two by seven into r. Okay, वृत्तर क्षेत्रफल, वृत्तर क्षेत्रफल, वृत्तर क्षेत्रफल ओडिया मीडियम ये ट्वेंटी बाई सेवन गुणन व्यासार्ध गुणन व्यासार्ध और व्यासार्धर वर्ग, व्यासार्ध गुणन व्यासार्ध। ओके, व्यासार्ध गुणन व्यासार्ध, ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ବାଇଶ ବିଭକ୍ତ ସାତ ଗୁଣନ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଗୁଣନ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ। ଓକେ, ବୃତ୍ତର ପରିସୀମା ବା ପରିଧି, ବୃତ୍ତର ପରିଧି ये होता है टू इंटू बाईस विभक्त सात गुणन आर इंटू आर माने व्यासार्ध। ये फॉर्मूला लिख दीजिए। ବୃତ୍ତର ପରିଧି या परिसीमा दुई गुण बाईस विभक्त सात। ओके, अच्छा और एक बात ये लिख दिले, ବୃତ୍ତର ପରିଧି लिख दिए। अच्छा सेकंड बात है, ये, ये पहला फॉर्मूला है, एरिया पे सर्कल का पहला फॉर्मूला है, ये सेकंड फॉर्मूला है two into twenty by seven into R. Third formula देखिए, कभी कभी एरिया देता है, होए कभी कभी एरिया देता है, उसका रेडियस फाइंड करना है। कितना कहते देखो, हाँ तो फॉर्मूला लिख चलू, होए फॉर्मूला लिख लू। देखो एरिया पे सर्कल देता है, होए एरिया पे सर्कल पाई आर स्क्वायर होता है।
सर दिखाई देना है, सर दिखाई देना है।
हाँ हाँ एरिया पे सर्कल पाई आर स्क्वायर है। हाँ देखिए उसका रेडियस बोलता है कि एरिया पे सर्कल देता है, उसका रेडियस निकालने के लिए बोलता है। तो पहला क्या करेंगे, ये इंटू पाई इधर आके डिवाइड पाई होता है, इंटू पाई इधर आके डिवाइड पाई होता है, इक्वल टू आर स्क्वायर। और पर स्क्वायर इधर आके स्क्वायर रूट होता है, स्क्वायर इधर आके स्क्वायर रूट होता है। ये आपका जब एरिया देता है, जब तुम्हारा एरिया देता है, क्षेत्रफल ଦେଇଥିବ, ସେ ପଚାରିଥିବ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କାଢ଼। पहले इंटू पाई इधर आके क्या हुआ रे, डिवाइड हुआ, और स्क्वायर इधर आके क्या हुआ, स्क्वायर रूट हुआ।
Square root.
अच्छा उसको और भी थोड़ा ये कर सकते हो, और भी थोड़ा कर सकते हो, और भी सिंप्लीफाई कर सकते हो। क्या कर सकते हो सिंप्लीफाई? सर्कल हमारा area of circle pi R square होता है, इंटू पाई डिवाइड पाई होता है, स्क्वायर का स्क्वायर रूट। और थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर सक-, कर सकते हो। ए डिवाइड पाई, पाई का वैल्यू कितना होता है,
सर?
पाई का वैल्यू कितना होता है, twenty two by seven equal to इसका स्क्वायर रूट इक्वल टू आपका क्या, रेडियस। और थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हो, A into seven by twenty two
sir थोड़ा साइड में दिखाइए।
इक्वल टू रेडियस। ये आपका फाइनल फॉर्मूला है। जब तुम्हारा रेडियस, जब तुम्हारा एरिया देता है, रेडियस निकालने का फाइनल फॉर्मूला है A into seven by twenty two उसका स्क्वायर रूट। ये फॉर्मूला याद रखिए।
ये फॉर्मूला याद रखिए, इसका स्क्वायर रूट होगा।
सर इसके ऊपर सर वह भी सर स्क्वायर रूट है।
हाँ हाँ, ये स्क्वायर इस तरफ आने से स्क्वायर रूट होता है। ବର୍ଗ ଏପଟକୁ ଆସିଲେ ବର୍ଗମୂଳ ହବ। एरिया पे सर्कल, सर्कल, हाँ नहीं नहीं सर्कल का ये बोला जाता है। देखो तो तुम्हारा ये एरिया पे सर्कल पाई आर स्क्वायर है, इंटू पाई डिवाइड पाई हुआ, स्क्वायर इधर के स्क्वायर रूट हुआ, वर्गमूल हला। ओके, देन तुम्हारा ये डिवाइड सेवन ट्वेंटी बाई सेवन उल्टे की मल्टीप्लाई करियो, पाई रे वैल्यू ट्वेंटी बाई सेवन पकेइबो ताकू उल्टे की। तो फाइनल आपका फॉर्मूला है रेडियस का A into seven by twenty two, A into seven by twenty two का स्क्वायर रूट। ओके, लिख दिए
सर। हाँ?
ये फॉर्मूला। ये जो फॉर्मूला है जब एरिया दिया है रेडियस निकालने का, ए area into seven by twenty two उसका स्क्वायर रूट। ଯେତେବେଳେ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଦେଇଥିବ ତାର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କାଢ଼ିବାର ଫର୍ମୁଲା କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଗୁଣନ ସେଭେନ ବାଇ ବାଇଶ उसका ବର୍ଗମୂଳ आर ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କାଢ଼ିବାର लिख दिए फॉर्मूला। अच्छा नेक्स्ट देखो और एक तो चार फॉर्मूला इसका है।
Yes sir.
जब सर्कमफरेंस ऑफ ए सर्कल वृत्तर परिधि, ओए सर्कमफरेंस सर्कल क्या फॉर्मूला है? Two into pi into R, वृत्तर परिधि दुई गुणन circumference of a circle, circumference of circle होता है। ओके, ये two into pi into R. अच्छा पाई का value twenty by seven into R, ये टू ऊपर इंटू कर दो forty four by seven into R. Then radius निकाल का फॉर्मूला है। ओके, रेडियस निकाल का फॉर्मूला डिवाइड सेवन उधर इंटू होगा और इंटू फोर्टी फोर डिवाइड होगा। ये सर्कल, हाँ आपका रेडियस निकालने का फॉर्मूला है जब सर्कमफरेंस देता है। ये टू पाई आर है, पाई का वैल्यू ट्वेंटी बाई सेवन है, ये इंटू टू कर दीजिए forty four by seven, then radius equal to क्या होगा?
सर
हाँ बोलो,
सर वो सी लिखा है उसका फुल फॉर्म क्या है?
सर्कमफरेंस वृत्तर परिधि, C for circumference. Okay, then into seven divide seven into होगा, इंटू फोर्टी फोर डिवाइड होगा, C into circumference into seven by forty four equal to radius हो गया। अच्छा तो फाइनल फॉर्मूला सब देखिए, फाइनल सब फॉर्मूला मैं बोलता हूँ, फाइनल सभी फॉर्मूला देख लीजिए। ओके, फाइनल फॉर्मूला देखिए, होई एरिया पे सर्कल बोलो, एरिया पे फॉर्मूला पाई आर का twenty by seven radius into radius, area पे सर्कल, सर्कमफरेंस पे सर्कल बोलो,
सर सारा फॉर्मूला एक साथ लिखाएँगे।
तो देखिए फाइनल फॉर्मूला एरिया पे सर्कल बाईस वृत्त सात गुण व्यासार्ध गुण व्यासार्ध, circumference circle two pi r, दुई गुण बाईस वृत्त सात इंटू आर। देन रेडियस का फॉर्मूला, रेडियस का फॉर्मूला है जब सर्कमफरेंस देता है सी इंटू कितना है रे, ये सेवन बाई कितना फोर्टी फोर, ये सी into seven by forty four. जब सर्कमफरेंस देता है ये आता है, क्या फॉर्मूला आता है, फाइनल फॉर्मूला है area of circle twenty by seven into radius into r radius, circumference circle two pi r, और ये पाई आर स्क्वायर, ओके। और जब तुम्हारा सर्कमफरेंस देता है, परिधि देता है, तो रेडियस इक्वल टू होगा आपका डिवाइड सेवन इंटू होगा, डिवाइड सेवन इंटू होगा और इंटू फोर्टी फोर डिवाइड हो जाएगा, C into seven by forty four. और एक तो रेडियस का फॉर्मूला है कि जब एरिया देता है क्या होगा रे, जब एरिया देता है ये सेवन, ये तुम्हारा पहला इंटू डिवाइड सेवन इंटू होगा, okay, again into twenty two divide twenty two होगा, और ये स्क्वायर इधर आके स्क्वायर रूट होगा, ओके। तो ये तुम्हारा जब एरिया देता है तुम्हारा ये निकलेगा, ये डिवाइड सेवन इंटू होगा। यहाँ पर याद रख सकते हो, इसका फॉर्मूला याद रख सकते हो, डिवाइड सेवन इंटू होगा, इंटू ट्वेंटी टू क्या होगा, डिवाइड सेवन इंटू होगा, इंटू ट्वेंटी टू डिवाइड होगा, और आर स्क्वायर स्क्वायर इधर आके स्क्वायर रूट होगा। इसको भी याद रख सकते हो, ये डिवाइड सेवन इंटू होगा और फोर्टी फोर डिवाइड हो जाएगा, आर इक्वल टू, ऐसे याद रख सकते हो। चार फॉर्मूला है। और एक तो R equal to diameter by two, Vyas by होई, और एक तो डायमीटर बाई टू होता है, और एक तो फॉर्मूला है diameter by two, okay. Actually तुम्हारा डायमीटर जो है, डायमीटर होता है टू इंटू रेडियस, हाँ डायमीटर होता है टू इंटू रेडियस, ओके।
ओके सर, ओके सर। सर पांच फॉर्मूला है।
ये एक दो तीन चार पाँच छः, ओके। चलिए इस फॉर्मूला से प्रॉब्लम्स करते हैं। देखो वृत्तर व्यास दुई गुणन दुई गुण radius diameter two into seven fourteen, circumference two pi r, दुई गुण बाईस विभक्त सात into r, circumference two pi r, two into pi का value twenty by seven r, मैंने कितना आएगा देखो, circumference two into twenty by seven, what is the radius, radius seven है, ये सेवन सेवन कट जाएगा, फोर्टी फोर आएगा, सर्कमफरेंस फोर्टी फोर आएगा। Area of circle pi r square twenty by seven r square r into r, एरिया पे circle pi r square twenty by seven r into r, व्यासार्ध गुणा व्यासार्ध। एरिया पे सर्कल निकालिए, एरिया निकालिए पाई आर स्क्वायर, आर कितना सेवन इंटू सेवन, एक सेवन कट जाएगा, सेवन टू जा फोर्टीन वन, सेवन टू जा फोर्टीन वन, वन फिफ्टी फोर आएगा। ये सी एम स्क्वायर, ये सी एम और ये ओके। नेक्स्ट उसी तरह निकालिए, जल्दी जल्दी निकालिए। देखिए हमारा एक सर्कल है, उसका रेडियस 3.5 है। ये एक सर्कल है, तार व्यासार्ध 3.5, ये 3.5 उसका डायमीटर, ये भी 3.5, तो दो तो 3.5, 3.5 कितना होगा, 7 आएगा। 3.5 और 3.5 दो तो 3.5 डायमीटर, ये, ये आएगा तुम्हारा 10, ये 7 आएगा। ओके, तो डायमीटर 7 आएगा। उसके बाद निकालिए सर्कमफरेंस, 7.0 जो है 7 वही है। सर्कमफरेंस निकालिए, circumference 2 pi r, 2 pi r, twenty by seven. Radius जो है इसको फ्रैक्शन कर दीजिए, थर्टी फाइव बाई टेन कर दीजिए, थर्टी फाइव बाई टेन फ्रैक्शन कर दीजिए। कितना है बोलिए सर्कमफरेंस, ये सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, ये फाइव फाइव कट, आंसर ट्वेंटी टू आएगा, ट्वेंटी टू सेवन। नेक्स्ट वाला बनाइए, कितना आएगा, उसका एरिया कितना आएगा बोलिए। ठीक है, देखिए एरिया पे सर्कल देखिए, area circle pi r square, twenty by seven r square, r into r. Okay, ये ट्वेंटी बाई सेवन, रेडियस कितना बोलिए, इसका रेडियस 3.5, थर्टी फाइव बाई टेन है, thirty five by ten into thirty five by ten, काट कूट कीजिए, काट कूट, ये सेवन फाइव जा पाई आर स्क्वायर, ओके सेवन फाइव जा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा, अगेन टू वन जा टू, टू इलेवन जा, ये thirty five into eleven by ten. देखिए मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, ओके ये टू वन जा टू, टू इलेवन जा eleven into thirty five by ten कितना आता है, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, फाइव इलेवन थ्री जा thirty three plus five, three eighty five by ten, तो थर्टी एट पॉइंट फाइव आएगा, थर्टी एट पॉइंट फाइव। ओके, ये एक के बाद दे दीजिए थर्टी एट पॉइंट फाइव। ओके, ओके, अरे ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए।
ट्वेंटी एट होगा। सर नेक्स्ट क्वेश्चन का रेडियस डायमीटर होगा ट्वेंटी एट।
ओके, यहाँ पर देखो एक के बाद दे दीजिए, एक के बाद दे दीजिए 38.5।
Sir
हाँ बोलिए,
sir
हाँ बोलो, पता नहीं। ओके, ये 3.5 है, उसको फ्रैक्शन कर, फ्रैक्शन करने से 35 बाई 10 होता है।
सर फोर नंबर का अ, हम निकालेंगे फ्रैक्शन में या अ, जो पॉइंट डेसिमल में?
और वो तुम्हारा वो तो डेसिमल में आया था उसका, किसका, दो नंबर का।
नो सर, ये थर्ड नंबर का।
मैं दो नंबर का बात कर रहा, तू थर्ड नंबर का बात कर रहा है। ओके, मैं दो नंबर खत्म होने तो मैं थर्ड नंबर जाऊँगा। ओके, अच्छा दो नंबर और किसका डाउट है? दो नंबर में कुछ निकालने में किसका डाउट है?
नो सर।
क्या डाउट है?
तीन नंबर का सारा निकल।
नो सर, डाउट नहीं है।
अच्छा तीन नंबर देखिए, तीन नंबर का इसका डायमीटर होगा टू इंटू आर, डायमीटर होता है two into R,
सर क्या मैं twenty eight.
Forty twenty eight.
Two into fourteen, twenty eight आएगा। ओके,
सर सरकमफेरेंस होगा एटी एट।
अच्छा हो हो रुकिए, नेक्स्ट है।
तो circumference 88
और उसके बाद next Circumference two pi R, two into twenty pi,
Next eighty eight.
and
ये आर है आपका, आर है फोर्टीन है, ये सेवन टू जा फोर्टीन, ये टू टू जा फोर और ये twenty two, two pi R circumference परिधि टू पाई आर।
sir area 616.
ओके, ये सेवन टू जा फोर्टीन, ये फोर्टी फोर इंटू टू कितना, सॉरी ये टू टू जा फोर, ये एटी एट आ रहा है।
Sir eighty eight.
ओके, नेक्स्ट देखिए उसका एरिया निकालिए।
Six hundred ten.
अच्छा देखिए इसका एरिया देखिए, एरिया आता है तुम्हारा, हम्म, एरिया पे तुम्हारा आता है pi R square twenty two by seven, R है आर इंटू आर, एरिया पे सर्कल, ये fourteen into fourteen, seven to जा ये, ये देखिए टू टू जा four,
Sir 616 centimeter.
Hundred ten
forty four into fourteen, देखिए तुम्हारा सेवन टू जा फोर्टीन होता है, सेवन टू जा फोर्टीन होता है, twenty two into two forty four होता है ये, ये फोर्टीन इंटू फोर्टीन फोर जा कितना बोलिए, fifty six, five, fourteen four जा फिफ्टी सिक्स तो आगे फोर्टीन फोर जा fifty Six plus five,
Yes sir.
Sir six hundred sixteen.
Fifty six plus five होता है सिक्सटी वन। ओके, ये सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन आएगा।
hundred sixty.
अच्छा नेक्स्ट देखिए, अभी क्वेश्चन देखिए, अभी दूसरा, दूसरा टाइप का मार के तो दांत तोड़ दूँगा, गाँव से है गब्बा। ओके, यहाँ पर एरिया दिया है, एरिया दिया है, रेडियस निकालना है। मैं लिखा है था फॉर्मूला एरिया इंटू, ओके। अगर कोई बच्चा को फॉर्मूला याद नहीं होता है क्या करेगा? वही सपोज एक बच्चा को फॉर्मूला याद नहीं है, आपको एरिया का फॉर्मूला आता है क्या? पाई आर स्क्वायर, ओके। आपको एरिया का फॉर्मूला पता है, आपको चाहिए रेडियस निकालना है तो डिवाइड ये यहाँ से निकाल सकते हैं। डिवाइड सेवन क्या होगा? इंटू होगा, इंटू ट्वेंटी टू क्या होगा? डिवाइड टू, और स्क्वायर इधर है क्या होगा? Square root. सपोज कोई बच्चा रेडियस निकालने का फॉर्मूला भूल गया, अगर उसको एरिया निकालने का फॉर्मूला आता है तो बना सकता है। डिवाइड सेवन उधर जाने से इंटू होता है, इंटू ट्वेंटी इधर आके डिवाइड होता है, स्क्वायर इधर आके स्क्वायर रूट होता है। तो एरिया का फॉर्मूला क्या है, रेडियस का फॉर्मूला क्या है?
सर डिवाइड के नीचे क्या लिखे हैं?
ये ट्वेंटी टू बाई सेवन है। तो रेडियस निकालने का फॉर्मूला क्या है? Area into seven by twenty two उसका स्क्वायर रूट। ओके,
सर डायमीटर का फॉर्मूला क्या है सर?
अरे डायमीटर दो ठो रेडियस होता है, रेडियस का डबल होता है डायमीटर। रुकना रे, मैं एक के बाद बोलता तू और एक का बात बोलता, फोर नंबर खत्म नहीं हुआ तू अलग से बात बोलता है, फोर नंबर का बात चल रहा तू और किसी का बात बोल रहा है। देखो रेडियस देखो, एरिया कितना 154 इंटू सेवन बाई ट्वेंटी टू, कैसे कटेगा, किसमें कटेगा देखिए। ओके, किसमें कटेगा? दोनों इलेवन में कटेगा, इलेवन टू जा, ओके इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, यहाँ पर इलेवन में काट दीजिए। देखिए इलेवन वन जा इलेवन, रुको, इलेवन वन जा इलेवन, है इलेवन टू जा ट्वेंटी, ये इलेवन में कटेगा देखो, इलेवन वन जा इलेवन, फिफ्टीन में इलेवन जाएगा, फिफ्टीन में इलेवन जाने से फोर रहता है, फोर और फोर फोर्टी फोर होता है, इलेवन फोर जा, वाह ठीक है, इलेवन वन जा इलेवन, फिफ्टीन में इलेवन जाने से फोर, फोर और फोर मिला के फोर्टी फोर, इलेवन फोर जा, फिर टू वन जा टू, टू सेवन जा, ये फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट, फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट कितना रहे? सेवन सेम आएगा। ओके, तो एरिया, एरिया दिया था तो उसका रेडियस सेवन सेम आ गया।
सेवन सेम।
और डायमीटर जो है वो डबल करने से, रेडियस को डबल करने से आता है, diameter equal to two into R होता है, तो फोर्टीन सेम आएगा। ठीक है, नेक्स्ट दिया है तुम्हारा सर्कमफरेंस दिया है, रेडियस निकालना है। क्वेश्चन ये है आपका कि ये सर्कमफरेंस दिया है, रेडियस निकालना है। अच्छा, सर्कमफरेंस का फॉर्मूला पता है, two into pi R, ओके हाउ मीन्स टू इंटू ये तुम्हारा forty four by two equal to होता है forty four by seven into R. अच्छा तो आर कैसे निकालेगा? ये सर्कमफरेंस का फॉर्मूला है two pi R, two into twenty by seven into R, ये forty four by seven, then R equal to क्या होगा? डिवाइड सेवन क्या होगा उधर इंटू, और इंटू फोर्टी फोर क्या होगा? ये आपका सर्कम रेडियस निकालने का फॉर्मूला है।
सर दिखाई देना दे रहे नहीं रही है सर, नीचे वाला।
आज मैं, मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, रेडियस इक्वल टू क्या होगा? ये समझे फोर्टी फोर बाय सेवन कैसे हुआ? फोर्टी फोर बाय सेवन कैसे हुआ देखो, अरे
नो सर।
Yes sir.
टू, टू इंटू ट्वेंटी टू कितना होता है? अरे टू इंटू ट्वेंटी टू
Forty four.
Sir 44.
कितना होता है? ओके, टू इंटू ट्वेंटी टू फोर्टी फोर होता है, ठीक है।
Forty four.
अच्छा देखो, देन आर इक्वल टू क्या होगा? R equal to divide seven into होगा, R equal to divide seven into होगा और इंटू फोर्टी फोर डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। देन आर इक्वल टू आएगा डिवाइड सेवन इंटू होगा, इंटू फोर्टी फोर डिवाइड होगा। देखिए आप सर्कमफरेंस कितना दिया है, सर्कमफरेंस कितना दिया है? Eighty eight by seven by forty four. Circumference हमें रेडियस निकालना है। ओके, सर्कमफरेंस एटी एट दिया है, ये फोर्टी फोर टू जा eighty eight, then radius equal to fourteen आएगा, तो रेडियस फोर्टीन आएगा। अगर रेडियस फोर्टीन है इसका डायमीटर कितना होगा?
Sir 28।
ट्वेंटी एट। ओके, हाउ नेक्स्ट दिया है डायमीटर, रेडियस निकालना, उसका सर्कमफरेंस निकालोगे। ओके, अच्छा देखिए, तो डायमीटर का फॉर्मूला क्या है? टू इंटू आर। देखिए डायमीटर का formula two into R, then radius equal to into two divide होगा, diameter by two, into two इधर आकर डिवाइड होता है, तो डायमीटर होता है two into R, then radius equal to into two इधर आएगा डायमीटर बाय टू।
2 into R.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपका radius equal to diameter by two, diameter होता है two into R, into two इधर आके डिवाइड होता है, डायमीटर बाय टू रेडियस होगा। तो what is the diameter? Thirty five by two, तो ये आपका रेडियस आएगा थर्टी फाइव बाई टू, इसका आधा होता है।
सर 17.5।
ओके, इसके बाद सर्कमफरेंस इसका निकालना है, सी निकालना है। क्वेश्चन में दिया था सर्कमफरेंस, सर्कमफरेंस का फॉर्मूला क्या है? टू पाई आर, पाई का value twenty by seven R, ये two into twenty by seven, radius कितना है? Thirty five by two. Okay, circumference बोल रहा है टू पाई आर होता है circumference circle, two into pi का value twenty by seven R. Okay, then तुम्हारा ये टू टू कट, सेवन फाइव जा, फाइव इंटू ट्वेंटी टू, फाइव इंटू ट्वेंटी बोलिए कितना आता है? फाइव टू जा टेन वन, फाइव टू जा टेन, वन हंड्रेड टेन आएगा, ठीक है।
सर मेरा।